आइए हम बात करते हैं साहू हितकारिणी समिति का जो चुनाव हुआ जापलिनगंज में साहू लाज में। आपने देखा उस समय चुनाव में कई पदाधिकारियों को एक बड़ी जिम्मेदारी समिति की तरफ से दी गई। उसमें अध्यक्ष, महामंत्री, कोषाध्यक्ष, आय व्यय निरीक्षक, उपाध्यक्ष, तमाम पदों पर, कोषाध्यक्ष, तमाम पदों पर चुनाव हुए। और उस वक्त चुनाव के समय देखा गया कि साहू हितकारिणी समिति की तरफ से जो 300 के आसपास लोगों की संख्या थी, लोगों ने अपने मत का प्रयोग किया और एक बेहतर अध्यक्ष को चुना। आइए बात करते हैं, हमारे बीच में अरविंद गांधी जी हैं, अनिल गुप्ता जी हैं। ये चुनाव कितने साल के लिए जो जिम्मेदारी दी जाती है, नवागत जो पदाधिकारी उनको कितने साल की जिम्मेदारी दी गई है, संगठन का क्या रोल रहता है, संगठन किस लिए काम करता है, किसके लिए काम करता है, ये बात करते हैं। जी अरविंद जी।
साहू हितकारिणी समिति बलिया जनपद की प्रतिष्ठित संस्था है, जिसका अपना एक साहू भवन जापलिनगंज बलिया में है, जहाँ पर अन्य सामाजिक स्वयंसेवी संगठनों को भी सपोर्ट करने के लिए सहयोग करती है। इसका पाँच वर्षीय चुनाव जो है कल साहू भवन में हुआ है। संख्या तो वैसे शहर में मान लीजिए तो दस हज़ार से कम नहीं है और बलिया जनपद में तो लाखों की संख्या में है, लेकिन सोसाइटी होने के नाते इसकी संख्या 115 है और इसमें से 100 लोगों ने अपने मत का प्रयोग किया है। इसमें अध्यक्ष पद पर अरुण कुमार साहू उर्फ पप्पू जी, महामंत्री पद पर विजय शंकर गुप्ता जी, कोषाध्यक्ष पद पे विनोद कुमार जी, आय व्यय निरीक्षक के पद पर संजय कुमार जी, विधिक सलाहकार के रूप में मैं अरविंद गांधी को निर्विरोध चुना गया। उसके बाद उप महामंत्री निर्विरोध ओम प्रकाश गुप्ता को चुना गया। उसके बाद जो है उपाध्यक्ष वीरेंद्र कुमार जी को, जो मोती महल से उनके मोती चंद साहू जी के लड़के हैं, उनको जो है निर्विरोध चुना गया। और इसमें जो है तीन जो संगठन के मंत्री हैं उनको जैसे सत्यनारायण गुप्ता, कन्हैया प्रसाद और राजेश प्रसाद गुप्ता, इनको चुना गया और पंद्रह सदस्यों को चुना गया। यह समिति जो है मौलिक रूप से जो है स्वयंसेवी संगठन है और समाज के उत्थान के लिए काम करती है, लेकिन इसके साथ साथ भारतीय संविधान के तहत जो अधिकार कर्तव्य है, जो उसके तहत जो प्रावधान है, उसको भी ध्यान रखते हुए ये सर्व समाज की सेवा करती है। जो साहू भवन बना हुआ है वो केवल साहू समाज नहीं प्रयोग करता है, बल्कि वो सर्व समाज के लोग प्रयोग करते हैं और जहाँ गरीब कमज़ोर लोग होते हैं वहाँ निःशुल्क भी कार्यक्रम करने के लिए उनको दिया जाता है। इसके अलावा भी संगठन के कुछ निश्चित अपने कार्यक्रम हैं। पंद्रह अगस्त, छब्बीस जनवरी, दो अक्टूबर के अलावा भी बहुत सारे सांस्कृतिक, धार्मिक और समाज सेवा का, जैसे मेडिकल कैंप लगाना, आँख का जाँच कराना, इस तरह के कार्यक्रम का आयोजन समिति करती है। और आगे आने वाले दिनों में समिति की जब शपथ ग्रहण हो जाएगा, जब पहली बैठक होगी तो निश्चय ही एक पाँच साल के लिए विजन तय होगा, योजना तय होगा कि साहू हितकारिणी समिति पाँच साल में क्या करेगी।
अच्छा, कमज़ोर तबके के लिए, आपके समाज में जो कमज़ोर तबका है उसके लिए समाज क्या करता है?
उसके लिए समाज जो है, जैसे लड़कियों की शादी में सहयोग कर, आर्थिक रूप से सहयोग करना, भवन जो है निःशुल्क दे देना, जो लड़के कमज़ोर हैं, पढ़ने में अच्छे हैं, आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं, उनको हेल्प करना, इलाज के लिए हम लोग भी हेल्प करते हैं। इस तरह की तमाम जो है जैसी आवश्यकता होती है, जैसे महिला कमज़ोर है तो उसको सिलाई मशीन का वितरण करके उसको आत्मनिर्भर बनाने का हमारा समाज प्रयास करता है।
साहू हितकारिणी समिति हमेशा जनहित में बेहतर काम करती है, चाहे वो कमज़ोर तबका हो या फिर मजबूत, सबके लिए वो चलती है। जैसा उन्होंने बताया कि लाज बना है साहू लाज, वो सबके लिए है। समाज के लिए एक बहुत बड़ा वो काम उन्होंने किया है कि गरीब लड़कियों के लिए अगर कोई आवश्यकता है उस लाज की तो वो मिलता है। और जो आपने बताया कि ऐसे भी लोगों को हम मदद करते हैं जो पढ़ने में बेहतर हों, अगर पढ़ाई में आर्थिक सहयोग की अभी आवश्यकता होती है तो परिवार को करते हैं। फिर हम आपसे जुड़ेंगे, तब तक इतना ही जुड़े हैं Ballia Aajkal से। मैं रोशन जायसवाल, नमस्कार।